प्रिये छात्रों नमस्कार आज हम आपके लिए जो प्रॉब्लम सौब करकर दिखला रहे हैं वह प्रॉब्लम कक्षा 11 के गणत के छात्रों के लिए उप्योगी है साथ ही साथ ये प्रॉब्लम कक्षा 11 की गणत की NCRT की हिंदी संस्क्रण की पाठ पस्तक्सेल ली गई है ये प्रॉब्लम विवेत परसावली तीन की आजमी प्रॉब्लम है जो पेज नमबर नभ्य पर है के लिए तो आज की हमारी प्रॉब्लम है साइन एक्स बटे दो कॉस एक्स बटे दो तथा टैन एक्स बटे दो ग्याद कीजिए अर्था तहां पर यह हो सकता है का मान ग्याद कीजिए यदि टैन एक्स बराबर माइनस चार बटे तीन कॉमा एक्स दुत्तिय चत्रतांस में है आपको यह दिया हुआ है 10x का मान माइनस 4 बटे 3 है और एंगल जो x है वह दूसरे चत्रतांस में है तो इस प्रतवन्द के आधार पर जो आपको ये प्रतवन्द दिया हुआ है इस प्रतवन्द के आधार पर आपको 10x बटे 2 cos x बटे 2 और 10x बटे 2 का मान याद करना है जैसा कि आप जानते है चत्रतांस 4 होते है ये आपका पहला चत्रतांस होता है ये आपका दूसरा चत्रतांस होता है ये तीसरा चत्रतांस होता है ये चौसरा चत्रतांस होता है पहले चत्रतांस के अंदर जो कॉल होते हैं वो 0 से लेकर पाइवटे दो तक्के होते हैं या जीरो से बड़े और पाइवटे दो से छोटे होते हैं और दूसरे चत्रतांस के अंदर साइन एक्स और कॉसिक एक्स यह दो त्रुकों में पास जो होते हैं इनका मान तो पॉजिटिव होता है और अन्चार जो बचें टैन एक्स कोट एक्स सैक एक्स और कॉसेक्स उनके मान निगेटिव होती है लेकिन पहले चेंतर तांस के अंतर गर्ज्जों हैं वह स्एक्स कोस्स टैन एक्स कोट एक्स सैक और कोसिक एक्स च्छेओं के च्छेट गोमितियन पाज जो हैं सभी के मान धनात्मक होते हैं आपको यह बाता से व्याद होना चाहिए यह चोटी शोटी बाता होती है जिए आपको यह नहीं मालूम होंगी तब आपको प्रिशनल करने में बना समस्था पैदा हो जाएगी अब पहले हम यह मा मामուम सार एंग्यल एक्स बटेग दो जो है वो कहां पर इष्थित है पहले चॉत्तरता二 दूसरे में होगा तीसरे में होगा चौधिन में होगा कहां पर होगा इसकी हम जानकारी कर लेंगे उसके वाद हम यह निश्जर्ट करेंगे की इसके मान धनात्मक होंगे यह नहनात होगा और पाई बटे 2 से बड़ा होगा तो हमने लिखा क्योंकि दिया है एकस दूसरे चत्रतांस में है अताए एकस का मान जो है पाई बटे 2 से तो बड़ा है और पाई से छोटा है अब यदी हम इस पूरी असमिका को इनी कुरिष को दो से डिवाइट कर दें तो हमारे और अब मतलब therapist करेंगे तो यहां पर बेंचे नदर रहा है और दो से जद्स albo आखर रहा है और यह थकर दो से जाएगा पूर्शन जो है पहले चत्रतांस का सब्सक्राइब हुए उसके अंदर साइन के कोश के और यह दden ने करने के बाद इतना विचार करने के बाद हिसाब लगाने के वाद हम इस पैहले जिवाद को पोँचे कि साइन दो का मान जिसका मान हमें ग्याद करना है कौस एक्स बटे दो का मान जिसका मान हमें ग्याद करना है और टैन एक्स बटे दो का मान जिसका मान हमें ग्याद करना है वह धनात्मक होगा तो इतना डिसक्स करने लिए हमने पहले ग्याद कर लिया कि हमारे लिए साइन एक्स बटे दो कॉस एक्स बटे दो और टैन एक्स बटे दो का मान धनात्मक होगा धनात्मक नहीं होगा यह बात तो यहां पर हमने फैसला कर ली अब हम इस बात पर आते हैं कि मान कितना होगा तो इसका मान कितना होगा यह ग्याद करने के लिए हम तुकोमिती के एक सर्वस्मिका का प्रयोग करेंगे इसे आप सूतर बोल दीजिए आप जानते हैं सैक स्कॉार एक्स बराबर होता ह है बन प्लस टैन स्कॉार एक्स और आपको 10 एक्स का मान दीया हुँआ है माइनस चार बटे 3 तो इसमें आरा चैश्च में जब आप टैन-काटैन स्कॉार एक्स का मान माओं पर जाएगा तो यह आपकर यहां पर 13 वर्प करेंगे मानस चार वते 30 वर्प करेंगे तो 16 वटे नो यह पर अपर हर में बराबर रूदत है एक बटे सेखेस। इसका मत्तल यह हुआ कि अगर आप इसका विद्धकर्म करदेंगे तो आपको इनकर भी इसका करना अपढ़ाएगा। इसका करेंगे तो आपको यह निक्ष NOB dévelop醋 आपढ़र 25 और आपको मान गयात करना है इसकी साता से पहले कॉस एक्स का अब कॉस एक्स का मान गयात करने का मत्तब यह है कि आप दोना पक्षों का बर्मूल लेंगे तो यहां पर तो आप लिखेंगे कॉस एक्स एलाचैस में और यहां पर जब बर्मूल लेंगे तो आप लिखेंगे पिलस तर तिन बटे पंच भी माना जा सकता है अब कास X के आ ऊसा के या दोनों मान biinka जाएंगे यह एक मान मान आजाएगा अब हमना यह फैसला करना है कि कौह संकी हम यह वाला मान यह यह वाला मान मान महांने अब इस बह less पर आ झाए क्यों दूसॉरे चटर-तरताऊंस में हैं और दूस्स्तुर्थ में कौस का मान रणात्मक होता है धनात्मक नहीं होता है तो गलत की प्रक्रिया करने पर यहां पर कौस का मान धनात्मक आ रहा है कौस एकस का मान धनात्मक आ रहा है लेकिन एक सब्सक्राइब तो है एकस एंगल यो है वह दूसरे चौतरतांस में है इसलिए दूसरे 44 में कॉस एक्स का मान जो है वैं धर्यात्मक पहुं Uh सकता हैं रहे हैं रहाई रардतम होता है तो यहां पलब हो जाएक कभी एसा होता है होता है क्या वाला करने पर हम्हें कुछ आजिते हैं जो अमान होते हैं चो पड़ादा पड़ता है यहां पर शोड़ेंगे और इसको ले लिए हैं मत्तब कोस एक्स बरावर हम देंगे सा माइनस थीन बर्टे पाँच अब हम सैन एक्स बटे दो कमान और इसी की साथा से याद कर लेंगे देखें यह कैसे आपको बतलाती है कि आपको ये फल प्राप्त हो चुका है कॉस एक्स बराबर माइनस तीन बटे पांच क्लियर अब आपने छोटे क्लासों में हाई स्कूल में एक सूत पढ़ा था कॉस एक्स बराबर होता है टू कॉस एक्स बटे दो माइनस बन और कॉस एक्स बराबर होता है वन माइनस टू सैन इसक्वाइर एक्स बराबर दो तो हम सैन एक्स बराबर दो का और कॉस एक्स बराबर दो का मान निकालने के लिए इनी दोनों सूत्रों के प्रयोग करेंगे तो पहले हम इससे अगर खौस एक्स बर्टे दो का मान निकालना चाहते हैं तब तो हम इस उत का प्रयोग कर लेंगे और पहले हम सैन एक्स बर्टे दो का मान निकलवाया है इसलिए हम पहले सैन एक्स बर्टे दो का ही मान निकाल लेती हैं तो यहाँ पर लिखेंगे हमारे ली लैन प्रापन हो जाएगी दो साइन स्कॉार एक सब्टेज दो बरावर बन पिलस तीन बटे-पांच यह पक्षांतर करेंगे किसको पहले आप महानस से भाग कर दी गुड़ा कर दीजिए तो यह पॉजिटिव हो जाएगा यह पॉजिटिव हो जाएगा और इसको तो यह से दर जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा यह जिस तरह से आप समझदना चाहिए तो सम्मीकण की बाते हैं चोटे क्लास की बाते आप जानते होंगे अब आप इसका LCM ले लिजिए पांच और यहाँ पर कुछ नहीं है एक माल लेंगे तो पांच पिलस तीन आपक 3 कि चैन और है और इस से आपको फल प्राप्त होता है 3-2 बड़ाबर 8 बटेव लला कैरा इस से काटेंगे चारा जाएंगे आपके तो इससे आपको फल पराफ्ट हुआ, साइन इस्कुार, एक्स बटे दो बराबर 4 बटे 5 के। अब आप साइन एक्स बटे 2 का मान निकालना चाहते हैं, तो आप फिरहापर आईए, धोनग पक्षाओं का बर्मूल लेंगे, तो साइं एक्स बटे 2 बराबर आएगा, वह पहले चित्रतांस का ये भाग है आपको उने करके दिखलाया था तो और पहले चित्रतांस में जो है सैन का मान पॉजेटिव होता है इसका मतलब यहां पर यह वाला मान हमारा अमान है तो यहां पर हमारा सैन एक्स बते 2 का मान निकल के आया हमारा 2 बते अंडरूट 5 के लिया अब ऐसा है कि इस मान को हम हर में जो है उसका अतकानस्ता परमे कर देती हैं तो अच्छा लगता है तो हर का परमन करने के लिए आप कर दीजिए कि आप 2 गुणा अंडरूट 5 बते हैं अंडरूट 5 सैन एक्स बटे 2 बराबर 2 अंडरूर्ट 5 मटे 5 उत्तर इस प्रकार से आपका ये सैन एक्स बटे 2 का मान प्राप्त हो गया क्लियार अब हम कौश एक्स बटे 2 का मान ज्याद कर रही है तो देखिए कि हम अभी थोड़ी दर पहले निकाल आई थे यहां पर सैन कॉस एक्स बराबर है माइनस तीन बटे पाच और हमने आपको बताया था कॉस एक्स बराबर होता है दो कॉस एक्स की जगे एल एचेस में लगा देंगी और आर एचेस हमारा वैसा और वैसा आ जाएगा मानस तीन बटे पाच अब इसको पक्शांतर करके हम एल एचेस से आर एचेस में ले जाएंगे तो हमें फल पराप्त होगा 2 cos square x बटे 2 बराबर 1 minus 3 बटे 5 और इसका जब L-CM लेंगे हम तो 5 minus 3 बटे 5 ये प्राप्त हो जाएगा और इससे प्राप्त होगा 2 बटे 5 तो 2 cos square x बटे 2 ये प्राप्त हो गया और इससे हमारा फल प्राप्त होगा cos square x बटे 2 बराबर 2 बटे 2 गुणा 5 और इससे कट जाएगा तो 1 आजाएगा तो cos square x बटे 2 बराबर होगा फल प्राप्त आपको 1 बटे 5 अब इसका हम बर्मूल लेंगे तो cos x बटे 2 बराबर प्राप्त होगा plus minus 1 बटे अंडरूट 5 इसका मतलब फिर यही हो गया कि cos x बटे 2 का मान या तो 1 बटे अंडरूट 5 होगा या minus 1 बटे अंडरूट 5 होगा लेकिन जैसा कि हम दिरना करे आई थे पहले ही cos x बटे 2 एंगिल जो है वह हमारा पहले 34 का भाग है और पहले 34 के अंतरका cos का मान जो होता है धनात्मक होता है इसका मतलब यह बाला मान तो माना नहीं जाएगा यह बाला मान तो अमान हो गया यह भले ही गरत की प्रक्रिया करते हुए हाँ पर यह मान अनात्मक आ गया लेकिन माना नहीं जाएगा यह मान्द होगा तो cos x बटे 2 बराबर हुआ एक बटे अंडरूट 5 अब आप इसका हरका परमेकण करने के लिए अंडरूट 5 से अंसमे और अंडरूट 5 से हर में गुणा कर देंगे तो आपको फल प्राप्त हो जाएगा cos x बटे 2 बराबर अंडरूट 5 बटे अंडरूट 5 बटे अंडरूट 5 बटे 5 उत्तरा यह आपको फल प्राप्त हो गया यह आपको cos x बटे 2 का मान प्राप्त हो गया यह sin x बटे 2 का मान प्राप्त हो गया अब आप 10 x बटे 2 का मान निकालिए तो टेन एक्स बटे दो का मान आप इससे निकाल सकते हैं टेन एक्स बटे दो बराबर होगा सैन एक्स बटे दो और कॉस एक्स बटे दो और सैन एक्स बटे दो का मान आपका निकल के आजा है कितना दो अंडरूट पाँच बटे पाँच और इसका मान निकल के कितना आजा है आपका कॉस का इसका मान निकल का आजा है अंडरूट पाँच बटे पाँच तो ये बटे के बटे है यह बिन पलड जाएगी तो आपको प्राप्त हो जाएगा दो बटे अंडरूट पांच बटे पांच गुणा पांच बटे अंडरूट पांच इस अंडरूट पांच से अंडरूट पांच कैंसल हो जाएगा इस पांच से पांच कैंसल हो जाएगा तो आपको फल प्राप्त ह 10x grounded 2 बराबर 2 इस पकार से दी गई तर्ग के अंसार आपने 10xmind2 você se 근ood or 10xरndu 2 के मानिद 무슨 अब data कर लिये सीब ए हैं आप सीफ्सेंधर लिख देना वाद में sonaka2 बराबर 2 अंड़रूर्ट पांच पांक कौस एक्स बटे दो बराबर अंडरूट पांच बटे पांच और टैन एक्स बटे दो बराबर दो और यह आपका हो गया उत्तर प्रिश्णों को रटी यह मत प्रिश्ण के संबंद में जितनी भी अधिक से अधिक जानकारी आप कर सकते हैं जितने भी आप अधिक से अधिक नियमों को आपको जानकारी होगे उतनी ही अधिक से अधिक प्रिश्णों को आप आसानी से और जगमता से करते रहेंगे 10x का मान कितना होता है मानस कम माना जाता है positive कम माना जाता है negative कम माना जाता है कौन कौन से सुत्र होते हैं इस बात का कहने का मतलब क्या है कि दूर से 24-30 में है इस बात के कहने का मतलब क्या है कि पहले 24-30 में है इसका मान negative नहीं माना जाएगा इस सब बात हम जी बोलते हैं यह आपको इन सब के अर्थ मालूम होना चाहिए प्रशन करने के साथ साथ आप इन बातों को ठीक से बिचार कर लिए आपके कभी भी कोई प्रशन कलत नहीं जाएगा और आप प्रशनों को सेम आसानी से करते रहेंगे और अधी आपको नियमों क को याद कीजिए आथ की बात पूरी होती है नमस्कार धन्यवाद कर दो